नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, बात की जाए टीवी सीरियल दालचीनी में ट्विस्ट की तो टीवी शो के अंदर आ चुका है। बहुत बड़ा ट्विस्ट दालचीनी की बहादुरी के कारण राज रानी की घटिया सच्चाई सबके सामने आ चुकी है। दोस्तों, एक निर्दोष व्यक्ति का चेहरा ही बताता है कि वो निर्दोष है दालचीनी को। आज से कुछ समय पहले बिना किसी कारण उसे घर से बाहर कर दिया गया। प्रेगनेंसी की हालत में अकेली दालचीनी भटकते रही। दालचीनी की मदद करने वाला कोई भी नहीं था, लेकिन जिसकी कोई मदद नहीं करता, ऊपर वाला उसकी मदद किसी न किसी रूप में ज़रूर करते हैं। आज दालचीनी बिल्कुल सही, सलामत अपने बच्चियों को जन्म दे चुकी है। अपनों से दूर रहकर दालचीनी बहुत खुश हैं दोस्तों। अगर आपके अपने ही आपके पीठ पीछे छल करने लगे तो वो घर घर नहीं, नर्क के समान है। दालचीनी को कला और राजरानी इतना मजबूर कर चुके थे, जिससे वो अपने घर को घर कहने में भी सोचती थी। दोस्तों, दालचीनी सभी से दूर रहकर अपने जीवन किसी भी तरह चला रही होती है, लेकिन समय का पहिया एक और बार उसको अपने परिवार से मिला देता है। दोस्तों, तेज के लाख कहने पर भी दालचीनी उसके साथ जाने के लिए राजी नहीं हुई। दोस्तों, दीपक को भी समझाने की कोशिश तेज करता है, लेकिन दीपक तेज को डांट देता है, उसे वो पहचानने से इनकार कर देता है। दीपक की याददाश्त चले जाने के कारण दीपक किसी को नहीं पहचान पा रहा है। दालचीनी दीपक को अपना छोटा भाई बनाकर अपने साथ ही उसे रखी थी, ताकि उसे सब कुछ याद वो दिलवा सकें। उसके बाद कला और राजरानी की घटिया सच्चाई वो बाहर ला सकें। राजरानी की असलियत आने से अब कोई नहीं रोक सकता है। दालचीनी दीपक के फोन को खुद के पास रखी हुई है। अब इंतजार है तो बस दीपक के याददाश्त आने का। दीपक राज रानी की एक एक सच्चाई को दिखा देने वाला है। राज रानी को पुलिस गिरफ्तार कर लेने वाली है। राज रानी के गिरफ्तार होने के बाद कला की भी सच्चाई बाहर आ जाती है। दोनों का असल चेहरा सबके सामने आ जाने के बाद दालचीनी को उसी इज्जत के साथ तेज अपने घर लाने वाला है। दीपक की मां दीपक को दोबारा पाकर बहुत खुश हो जाती है।